स्वागत है मेरे इस चैनल में और मैं आज बात करने जा रहा हूं Realme X device के बारे में मुझे इस device को यूज करते हुए लगबग पाश मेंने हो चुके है क्या इस device को आपको लेना चाहिए 2020 में या नहीं तो चले शुरू करते हैं पहले में डिस्प्ले के बारे में बताना चाहूंगा यह फुल व्यू डिस्प्ले के साथ आता है विद सुपर अमिलेट स्क्रीन जापर यह प्रवाइड करता है पंची कलर्स एंड कलर साचुरेशन इसका बहुत अच्छा है अमिलेट स्क्रीन के वज़े से हमें देखने को मिलता है अंडर डिस्प्ले फिंगर्पिंट सेंसर जो की बहुत फास्ट एंड अकुरेट है तो बात करते हैं इसके बैटरी के बारे में यहाँ पर तोड़ा वेरेशन देखने को मिला है जब यह नया था तब इसका बैटरी ट्रेनिंग इशू नहीं था मतलब बहुत आचा बैकप देता था फिर बीच में रियल में वालों ने एक अपडेट निकाला जहाँ पर इसका तोड़ा बैटरी ट्रेनिंग इशू शूरू हो गया था पर नए अपडेट के साथ यह इशू भी फिक्स हो गया है और हमें दिखने को मिलता है वुक्ट चार्जर जो कि एक घंटे के अंदर है आपकी डिवाइस को फुल चार्ज कर देता है मतलब कोई भी प्रोब्लम नहीं है बैटरी के बारे में तो बात करते हैं के बारे में यह पर हमें कोई लैक दिखने के नहीं मिलता है क्योंकि जो इसका स्टोरेज स्पीड है यूफस 2.1 जो की दोनों को कॉंबिनेशन से हमें कलर वे सिक्स का यूई भी बहुत अच्छा दिखने को मिलता है जो अगला पॉइंट है इटिंग इशू के बारे में तो मैं आपको कहना चांगा कि इसमें इटिंग इशू ना के बराबर है अगले पॉइंट के बारे में जो की है पॉप अपक्यामरा इस केमरा से हमें देखने को मिलता है फुल व्यू डिस्प्लेइ पर भी हमें तोड़ा और इंप्रिमेंट का ज़रूत पड़ेगा जो की आगले अपडेट में मिल जाएगा इसके वज़ेशा में देखने को मिलता है फुल स्क्रीन डिस्प्लेइ जो की बहुत सुन्दर दिखता है अब बात करते हैं इसके स्पीकर ग्रिल्स एंड हेड़फोन जैक के बारे में इसके आप आउटपूट के सा है इसके दिखने को मिलता है डूवल स्पीकर ग्रिल्स उपर भी और नीचे भी तो हमें डॉल्बी एट्मास्पिर मिलता है जो की बहुत अच्छा है और इसका उ के आपर यहां पर में पपजी कि युक्त वाला क्यों कि वो सिर्फ 40 अवस पुट करता है अभी और में खिलने वाला हूं Call of duty क्यूंकि वो 60 अवे सबस सबढ़ करता है और में Call of Duty में कई लग दिखना कर नहीं में पता कभी कबार Battle Royale में चाहिसे लाग हो जाता है कि वहाँ पर ज्यादा लोग आजेता है इंटे सीच्ट हो जाता है कभी कभा ऐसा हो जाता है और आप दिखने को रह लिए कि हर एक एंडेट फोन में लाग होता है क्योंकि उस पून के लिए ऑप प्रिस फोन के लिए तो मैं आपको सेजेशन इस गेम में मैं रश नहीं करने वाला हूं क्योंकि मुझे नीक चाहिए नीक मतलब नुक्लियर बॉम्ब झाक के लिए उफने विए लाव एक वाज़ वाज लाज़ करने वाहिए भाज़ वाज़ याज़ वजाए पर जो जब वो जब वाज़ी वाज़ वाज़ वहां हो घ्सकाणिए जए नवा का रहते हैं वहां चैश्ते है या सुर्ण कर दो सब्सक्राइब का रहते हैं दो आहते हैं कि बेस बेला जोब बहों कुले का रहते हैं झाल झाल जाइ जाmapाल और ≦ अक्रश ए लयत्या ग् decाहित ए अक्रष्ट ए ले वल्स कर दिएनिसे वाफाद अबहाँ चर्ट। कर दोधीर चापते हैं कि बंबहाँ भूब्थ करें करें फटलादी करें परादीं करें लोір हिए औIP ाज़ उने टेफलादी बत्रत वार्टन है करें टेट ले पुली वका गचाँ एफ दोके साथ जे अजिए गोड़ी भी अजिए हुस्ते हुड़ाद जे उपकाद होस्ता हुड़ादी को बाद बाद बेटो गिरों कि लिए पाद हुआश्व डाद प्यूली है तो तो लिए अब बात करने जा रहा हूँ इसके प्लस पाइंट के बारे में जो है बैक केमरा जो आता है 48 में का पिक्सा फ्लक्शिप लेवल सेंसर के बहुत अच्छा इसका रिजल्ट आता है कुछ सैंपल आप दीक रहे हैं पंची कलर्स पसंद नहीं है तो आप इसमें जी कैम डाल सकते है क्योंकि वह सपोर्टेड है आपको गुगल प्लेस्टोर में नहीं मिलेगा किसी और वेबसाइट में आप जाकर डाउनर कर सकते हैं जो कि आपको नेच्रोल कलर देगा तो बात है कंक्लूजन पर कि आप इस पोन को आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए तो मैं को बताना चाहूंगा कि आपको फुल वीव डिस्प्लेई ही चाहिए विद अमिलेट स्क्रीन एंड अंडर डिस्प्रेड फिंगर्ट्रेंट सेंसर विद वुक चार्चर तो आप इस पोन के साथ जरूर जाएगा तो इसरे सेज़ेशन की बात के जयतों में आने वाला जो नगी आजा फोन है अओनर 9x ऑनटर 2वोग डिस्प्लेई के साथ आता है पर उसमें वैकरण एमेलेट स्क्रीन नहीं है तो जैसे उसमें अंडर ट्रिस्प्य ट्सेंट सेंसर भी नहीं है और उसका का क्याम्रा भी उक हमार चाहिए है तो दिखने को में लागा 14,000 या 15,000 के 15,000 या 16,000 रुपीज में जो कि 64 GBF स्टोलर्स आपको दे देगा और सबी फीचर से उसमें और थोड़ा अच्छा प्रसेसर है और कैमरा भी उसका अच्छा है आप अपना बजेट बढ़ा सकते हैं तो आपको नौच भी चलेगा मतलब आप Realme X2 के साथ भी जा सकते हैं को भी तो इसमें भी एम रेड़ स्क्रीन, अंडरेड इस्पेक्ट विट सेंसर, वूक चार्जर सब कुछ है पर उसका प्राइस तोड़ा हाई है अगर किसको भी इसके कलर रेलेज से प्राबलम है तो मनको कहना चुंगा कि आने वाले कुछ लिए ही दिनों में रेल में अपना रेलमी ओएस का अपडेट लाने वाला है जो की नियर टुस्टा का अंडरेड वाला ही होगा अगर रेलमिक्स के बारे में कोई कोशन हो तो मुझे जरूर पूछेगा कमेंट सेक्शन में वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजे और मेरे चैनल को प्ली सब्सक्राइब कर लीजे अगले वीडियो में मिलते हैं तब तक गुडबाई